दोस्तों अगर आप Ctet की तैयारी कर रहे हैं, यूपी टेट की तैयारी कर रहे हैं या फिर सुपर टेट की तैयारी कर रहे हैं तो दोस्तों इसमें सीडीपी जो है बहुत बड़ा रोल होता है। और सीडीपी में तो एक जो है जीन पियाजे साइंटिस्ट हैं जिनका बहुत बड़ा योगदान है। तो दोस्तों आज की इस कमाल की वीडियो में हम यही देखने वाले हैं कि जीन पियाजे के sangyanatmak Vikash क्या है और इनमें जो अवस्थाएं दी गई हैं उस अवस्थाओं को लेकर हम इसमें चर्चा करने वाले हैं। सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम पंकज, आप देख रहे हैं Pankaj Edutech. अगर दोस्तों हमारे चैनल पर आप नए होंगे तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आज हम जानेंगे इस वीडियो में जीन पियाजे कौन थे और दोस्तों इन्होंने कौन से सिद्धांत का जो है प्रतिपादन किया है और इनके कितनी अवस्थाएं हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हम जानते हैं कि जीन पियाजे के बारे में। दोस्तों पियाजे जी का जन्म स्विट्जरलैंड में हुआ था अट्ठारह सौ छियासी ईस्वी में। इन्होंने अपने शुरुआती दिनों में बीने के साथ बुद्धि परीक्षण पर काम किया था। अपने इस सिद्धांत में पियाजे ने यह जानने का प्रयास किया है कि छोटे-छोटे बच्चे अपने आसपास के बाह्य जगत के बारे में किस प्रकार इंफॉर्मेशन को इकट्ठा करते हैं, जानकारी को अर्जित करते हैं। पियाजे के sangyanatmak कार्यविधि के अंतर्गत दो प्रक्रियाएं आती हैं। पहला आती है संगठन और दूसरा आता है आत्म सॉरी संगठन और अनुकूलन। दोस्तों जीन पियाजे का जो है विकास को sangyanatmak Vikash कहा जाता है और दोस्तों इसको एक और नाम से भी जाना जाता है जिसको बोलते हैं अवस्था का सिद्धांत। अगर आप इसको अलग शब्दों में कहेंगे तो इसको अवस्था का सिद्धांत भी कहा जाता है, sangyanatmak Vikash के सिद्धांत को। दोस्तों यह परीक्षा जो है Ctet, यूपी टेट और सुपर टेट तीनों परीक्षाओं में जो है ये पूछा जाता है। इसी दृष्टि से दोस्तों हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। अगर आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे तो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। दोस्तों इसमें जो है जीन पियाजे जी ने चार प्रकार की अवस्थाएं बताई हैं। संवेदी पेशी अवस्था, दूसरा पूरे संक्रियात्मक अवस्था और तीसरा मूर्त संक्रियात्मक अवस्था और चौथा दोस्तों यहाँ पर औपचारिक अवस्था। इन्हीं अवस्थाओं के बारे में हम इस पर चर्चा करेंगे। इसके पहले दोस्तों यहाँ पर हम जानते हैं कोई ज़रूरी चीज़ जो कि इसमें हमें पहले जान लेना ज़रूरी होता है। दोस्तों यहाँ पर स्कीमा के बारे में बात करेंगे। स्कीमा क्या होता है? स्कीमा दोस्तों यहाँ पर दिमाग में जो छवि बनती है बच्चे को, मतलब जो बच, कोई भी बच्चा होता है उसको अगर बता दिया गया है कि ये इस तरह से पेड़ होता है, ठीक है, तो इसके दिमाग में छवि बन जाती है, हाँ ये इस तरह से पेड़ होता है, तो ये ये छवि जो बनती है उसी को बोलते हैं स्कीमा। और दोस्तों यहाँ पर एक होता है अनुकूलन। अनुकूलन क्या होता है? अनुकूलन मतलब ये होता है कि जब बच्चा वातावरण के संपर्क में आता है, नए वातावरण के संपर्क में आता है, तो बच्चे को घुलना मिलना होता है वहाँ पर, तो जिसे हम अनुकूलन कहते हैं, इसको इंग्लिश में बोलते हैं एडॉप्टेशन। तो ये दो तरह का होता है, आत्मसातीकरण और समायोजन। अब यहाँ बात करते हैं कि आत्मसातीकरण क्या होता है। इस प्रक्रिया में नवीन ज्ञान तथा पूर्व ज्ञान के मध्य सामंजस्य स्थापित किया जाता है तथा नवीन ज्ञान को पूर्ववर्ती विद्यमान संरचनाओं में व्यवस्थित किया जाता है। अब दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर समायोजन किसे कहते हैं, जिसको समविष्टीकरण भी हम बोलते हैं। इस प्रक्रिया में बच्चा नवीन ज्ञान तथा पूर्व अनुभव के मध्य सामंजस्य स्थापित करता है तथा नवीन ज्ञान में कोई नई जानकारी जोड़कर दोनों के मध्य जानकारी करता है। तो दोस्तों इस तरह से हुआ आत्मसातीकरण और समायोजन। अब एक बात इसमें और बताने वाला हूँ कि यहाँ पे जो jean Piaget ने जो बताया था, बच्चे जो है खोज के द्वारा ज्ञान का निर्माण करते हैं। कोई भी बच्चा हो जाता है, अगर छोटा बच्चा है तो वह चीज़ों को सीखता है और खोज करता है और उसी से उसकी बुद्धि विकास भी बढ़ती है। अब दोस्तों यहाँ प्रयोग की बात करें तो प्रयोग में अपने खुद के बच्चे पर किया था, मतलब कि जो jean Piaget हैं इन्होंने अपने खुद के बच्चे के ऊपर ये प्रयोग किया था, जिसमें जो है ये चारों अवस्थाएं निकल कर आई हैं। हम इसके बारे में बात करने वाले हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं जो चार अवस्था कौन सी है जो हमने अभी आपको दिखाया था। सबसे पहली अवस्था यहाँ पर है संवेदी पेशी अवस्था, दूसरा है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, तीसरा है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था और चौथा है औपचारिक अवस्था। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले हम बात करेंगे, सबसे पहले बात करेंगे संवेदी पेशी अवस्था के बारे में। संवेदी पेशी अवस्था क्या होता है दोस्तों? यहाँ पर यह संज्ञानात्मक विकास की प्रथम अवस्था है। इस अवस्था में दौरान नवजात शिशु असहाय जीवधारी, मतलब एक छोटा जीवधारी से अल्प अल्पभाषी गतिशील जीवधारी बनने की ओर अग्रसर होता है। इस अवस्था में दौरान बच्चे अपनी इंद्रियों के प्रयोग के द्वारा देखने, सुनने, पकड़ने, चूसने, एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचने इत्यादि का अनुभव करते हैं। इस अवस्था के दौरान बच्चे वस्तु अस्थायित्व को समझ जाते हैं। इसको बोलते हैं संवेदी पेशीय अवस्था। शायद आप लोगों ने समझ ही गया होगा, ये बिल्कुल ऐसी अवस्था होती है जिसमें बच्चे बिल्कुल छोटे होते हैं, उनके अंदर काफ़ी संवेदनशील होता है, वो चीज़ों को छूते हैं, पकड़ते हैं, सीखते हैं एक तरह से। इसी को, इसी अवस्था को बोला गया है संवेदीय पेशीय अवस्था। अब दोस्तों यहाँ पर सेकंड जो है, सेकंड अवस्था है। अब ये कितने से कितने साल तक का होता है? यह अवस्था जीरो से लेकर के दो साल तक होता है। जीरो से लेकर के दो वर्ष के बीच का अवस्था क्या बोलते हैं? संवेदीय पेशीय अवस्था। अब सेकेंड से यहाँ पर दोस्तों पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, ठीक है, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था जिसकी उम्र, बच्चे की उम्र दो से, दो से लेकर के सात वर्ष के बीच होती है बच्चे की उम्र। अब इसमें क्या आता है दोस्तों? आत्मकेंद्रिता, जीववाद और विभेदीकरण। पूर्व संक्रियात्मक अवस्था दो से लेकर के सात वर्ष के बीच कहा जाता है। यह संज्ञानात्मक विकास की द्वितीय अवस्था है। इस अवस्था के दौरान बच्चा अपने वातावरण में स्थिर वस्तुओं की खोज करना शुरू कर देता है, अर्थात अपने वातावरण से परिचित होना प्रारंभ कर देता है। पियाजे ने इस अवस्था को दो भागों में बांटा है, पूर्व प्रत्ययकाल अवस्था और आंत प्रत्ययकाल अवस्था। मतलब कि दो से चार वर्ष को बोलते हैं पूर्व प्रत्ययकाल अवस्था और चार से सात वर्ष को बोलते हैं आंत प्रत्ययकाल अवस्था, जो कि दोस्तों इसमें हमने मेंशन नहीं किया है। और आपको सिर्फ इसमें यही समझना है, जब बच्चा पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में होता है तो आत्मकेंद्रितता उसके अंदर होता है, मतलब चीज़ों को केंद्रित करता है, ठीक है, समझता है, आत्मकेंद्रित करता है। जीववाद उसके अंदर जो है ये समझ में आता है कहाँ किसमें जीव है, कौन सा निर्जीव है। विभेदीकरण, वह चीज़ों को तुलना कर सकता है, ठीक है, कि इसमें जो है क्या अलग है, क्या अंतर है, क्या डिफरेंसेज हैं। इस तरह से ये पूर्व संक्रियात्मक अवस्था कहलाता है। अब दोस्तों यहाँ बात करते हैं कि अगली अवस्था कौन सी होती है। अगली अवस्था उसको बोलते हैं मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। दोस्तों इसको बोलते हैं सात से लेकर के ग्यारह तक की आयु के बच्चे होते हैं, उनको बोलते हैं मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। इसमें मूर्त चिंतन मतलब बच्चे क्या करते हैं, चिंतन करते हैं। मूर्त संक्रियात्मक अवस्था मतलब क्या होता है, जो चीज़ों को छू सके, ठीक है, चीज़ों को छू सके, देख सके, जो हाथ से छू करके जो चीज़, जैसे कि मान लो कोई पेन है, उसको छू करके उसके बारे में सोचे तो उसको बोलते हैं मूर्त चीज़ें, मूर्त अवस्था। इसमें मूर्त चिंतन करता है, तार्किक चिंतन करता है, मतलब सोच समझ सकता है क्या गलत है क्या सही है। और इसमें पलटावी होता है, मतलब वो एक तरह से अपने अंदर एक बदलाव लाता है। तो दोस्तों इस तरह से ये मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, इसको बोलते हैं सात से ग्यारह वर्ष की अवस्था। यह जो है sangyanatmak Vikash की तृतीय अवस्था है। इस अवस्था के दौरान बच्चे मूर्त वस्तुओं से संबंधित तार्किक चिंतन करना प्रारंभ कर देते हैं। इस अवस्था के दौरान वे वस्तुओं को गिन सकते हैं, माप सकते हैं और दो वस्तुओं की तुलना व अंतर कर सकते हैं। इस अवस्था के दौरान बच्चे तीन योग्यताओं के निपुण जाते हैं। पहली चीज़ विचारों की विलोमिता, मतलब विचारों में जो है वो पलट भी सकते हैं और एग्री भी कर सकते हैं। क्रमबद्धता तथा क्रमबद्धता तथा निपुणता, मतलब बच्चों में क्या होता है क्रमबद्धता, कोई भी काम अगर करते हैं तो वह लगातार करते हैं और उनके अंदर जो है निपुणता भी आ जाता है, किसी चीज़ को करने समझने में क्षमता भी उनके अंदर विकसित हो जाती है। बच्चे इस अवस्था के दौरान यह भी जान जाते हैं कि किसी वस्तु की संरचना में परिवर्तन करने पर भी उसकी मात्रा में कोई परिवर्तन नहीं होता है। तो दोस्तों इसको बोलते हैं मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। अब दोस्तों यहाँ बात करते हैं कि अगला जो अवस्था है औपचारिक अवस्था, जिसको बोलते हैं औपचारिक या फिर अम, अमूर्त संक्रिया अवस्था, ठीक है। इसको हम एक और नाम से बोल सकते हैं, पहले था मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, इसको बोल सकते हैं अमूर्त, ठीक है, एक और नाम दे सकते हैं अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था, ठीक है। तो दोस्तों इसमें क्या होता है कि उसमें बच्चा क्या करता था, चीज़ों को छू सकता था, देख सकता था, गिन सकता था, लेकिन इसमें क्या करता है, इसमें वो चीज़ों को छू नहीं सकता, गिन नहीं सकता और बोल नहीं सकता। यह अवस्था किशोरावस्था से मिली होती है। इस अवस्था के दौरान बच्चे बच्चे में सोचने, समझने तथा तर्क करने की योग्यताएं, क्षमताएं अपनी ऊंचाइयों की ऊंचाइयों की छूने लगती हैं। मतलब सोचना, समझना, ये सब जो है उसकी में विकास वृद्धि होने लगती है, जिसके फलस्वरूप बालक अब वास्तविक जगत के बारे में भी नहीं बल्कि वास्तविकता के बारे में, संभावनाओं के बारे में भी सोचना प्रारंभ कर देता है। इसी कारण इसे अमूर्त संक्रिया अवस्था भी कहा जाता है। अमूर्त चिंतन मतलब वो चिंतन करने लगता है, सिर्फ जो चीज़ें सामने दिखती हैं उसके बारे में नहीं बल्कि जो चीज़ें नहीं दिखती हैं उसके बारे में भी चिंतन कर लेता है। अमूर्त तार्किक चिंतन, जो चीज़ें मतलब उसको सही करना है, गलत करना है, उसके बारे में वो बिना देखे बिना सुने ही उसके बारे में सोच सकता है। उच्चतम अवस्था मतलब अपने जो स्टेबिलिटी होती है, अवस्था होती है, उसके बारे में हमेशा अग्रसर और नई नई सोचों, नई नई उपलब्धि के बारे में सोचता है। तो एक तरह से मान सकते हैं दोस्तों ये चार तरह की अवस्थाएं होती हैं जीन पियाजे की, जो कि परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट था। और एक बात हमने बताया नहीं, आ, जो ये अवस्थाएं होती हैं, आप एक बार फिर से मैं आपको बता दूं, जो इसमें उम्र की बात है अक्सर परीक्षा में पूछ लिया जाता है। जो ये लास्ट वाला था औपचारिक अवस्था या फिर अमूर्त संक्रिय अवस्था, इसमें उम्र होती है ग्यारह से लेकर के पंद्रह साल, ग्यारह से लेकर के पंद्रह साल तक, सॉरी ये हमने बताया नहीं था। तो ये चारों अवस्थाएं आप लोग को बिल्कुल पढ़ना है और अच्छे से पढ़ना है। जीन पियाजे ने एक बार मैं इसको और क्लियर कर दे रहा हूँ। जीन पियाजे जो है बहुत ही इम्पॉर्टेंट है Ctet, यूपी टेट और सुपर टेट परीक्षा की दृष्टि से। इसको हम संज्ञानात्मक विकास की सिद्धांत बोलते हैं। इसका एक और नाम होता है जिसको बोलते हैं अवस्था का सिद्धांत कहते हैं। जीन पियाजे ने अपने ही बच्चे के ऊपर खोज किया था, जो उनके बच्चे थे, अपने बच्चे थे, इनके ऊपर ही खोज किया था और खोज के द्वारा ज्ञान का निर्माण, मतलब उन्होंने कहा था कि बच्चे जो होते हैं खोज करते हैं, इसके बाद ज्ञान का निर्माण करते हैं। और जो प्रयोग किया था अपने खुद के बच्चे के ऊपर प्रयोग किया था जीन पियाजे जी ने, जो कि एक साइंटिस्ट थे। और यहाँ पर जो स्कीमा है, अनुकूलन है, आत्मसातीकरण है, समायोजन है, ये भी मैंने बता ही दिया है। और दोस्तों ये जो मैंने बताया है परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना अगर वीडियो पसंद आए तो। और दोस्तों मिलते हैं किसी अच्छे और नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।